दोस्तों जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। दोस्तों कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि आप सब जो है सुरक्षित हैं, स्वस्थ हैं और बाबा की असीम कृपा सब पर बनी हुई है। और जो है दोस्तों आज हम आपके सामने एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज की जो हमारी वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है उन लोगों के लिए जो लोग जो है बाबा के भक्त हैं और जो है जो बाबा को मानते हैं या मेहंदीपुर बालाजी में जो है आप अपने संकटों को छोड़ के आए हैं और घर आ गए हैं और आप जो है निश्चिंत होकर बैठ गए हैं, या फिर आपके मन में ये श्रद्धा भाव है कि हम जो है बाबा को किस तरह से प्रसन्न करें। बालाजी से आने के बाद दोस्तों आपको जो नियम होते हैं वो हमने पहले भी वीडियो बना रखी है, उनको भी आप देख सकते हो। बहुत सारी वीडियो इस चैनल पे आपको मिल जाएगी मेहंदीपुर बालाजी से रिलेटेड। और भी आपको जानकारी चाहिए होती है तो आप जो है हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हमारा नंबर जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और आज की जो हमारी वीडियो है दोस्तों वो वही है कि अगर आप लोग भी जो है बालाजी को मानते हैं और बालाजी को प्रसन्न करना चाहते हैं, आप बालाजी से आगे हैं, मेहंदीपुर बालाजी जाके जो है आप अपने संकटों को, अपने दुख निवारण करके आए हैं, या फिर आपके मन में ये श्रद्धा भाव है कि हम जो है बाबा को कैसे प्रसन्न करें, क्या ऐसा खिलाएं, भोग लगाएं या फिर कुछ ऐसा करें जिससे जो है बाबा हमारे घर पे हर टाइम प्रसन्न रहें। तो चलिए दोस्तों बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। अगर वीडियो अच्छी लगती है लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए और जो है दोस्तों आपको जो है इस तरह की वीडियो हर टाइम सबसे पहले आती रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। अंजनी के लाल hanuman, आज मेरा संकट हरो। अंजनी के लाल hanuman, आज मेरा संकट हरो। संकट हरो बाबा, संकट हरो बाबा, संकट हरो। देखिए, अगर आप मेहंदीपुर होके आए हो और अंजनी के लाल hanuman आज तुम्हारे घर के सभी संकटों को हर देंगे। बाबा की भरपूर कृपा आपके घर में प्राप्त होगी, आपको भी प्राप्त होगी। और अगर आप चाहते हो कि हम 11 दिन के या 41 दिन के या कोई भी हम परहेज कर रहे हैं, तो उस परहेजों के दौरान ऐसा क्या दें प्रभु को जिससे वो मधुमेह प्रसन्न हो जाए, आनंद ही आनंद हो जाए। वैसे तो क्या हम तुच्छ प्राणी क्या दे सकते हैं इतनी बड़ी शख्सियत को, जो इस जगत का स्वामी है, जो अंतर्यामी है, जो त्रिकालदर्शी है, जो भक्त शिरोमणि है और वीर शिरोमणि भी है। हम उन्हें कुछ दे नहीं सकते, हम तो खुद मंगते हैं और मांगने ही तो जाते हैं वहां पे। तो इसीलिए हम चाहते हैं कि मैं आपको एक ऐसी चीज दे रहा हूं जो आप उन्हें दे सकते हो।
वो क्या दे सकते हो उसके ऊपर से मैं पर्दा उठाऊंगा। उस इसी वीडियो के अंदर ही ध्यान से बने रहना। अगर शरीर में रोग है, दोष है, बीमारी है, किसी ने कुछ करा कराई कर दी है, शरीर के अंदर निरंतर कष्ट बना रहता है, तो इस जागृति भक्ति से आप बाबा को प्रसन्न कर सकते हो। अब प्रसन्न करने का मैं फार्मूला भी आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आपने बाबा को प्रसन्न करना है। क्या है कि मैं उस समय की बात बताता हूं जब रावण कैलाश को उठाकर कहां ले जा रहा था? लंका में। लंका में ले जा रहा था, तो उसने कैलाश को जब हाथ डाला तो एक बार तो हिला दिया और फिर महादेव की कृपा से उसके हाथ उसमें दब गए। तब उसने महादेव को किस प्रकार से प्रसन्न किया आपको पता ही है कि उसने तांडव स्तोत्रम महादेव को सुनाया और उस भक्ति से प्रसन्न होकर महादेव ने उन्हें आत्मलिंग भी दिया। तो इसी प्रकार से मैं ये चाहता हूं कि जो बाबा की आप मेहंदीपुर संकटों को छोड़ के आए हो और उन्हें भी प्रसन्न करना चाहते हो, और वो किस प्रकार से, अब जैसे कोई व्यक्ति है, भोला है, भाला है, कोई चालाक है, कोई तेज है, तो बाबा तो सभी का है, लेकिन डेढ़ सियाने का नहीं, जो अपने आप को सोच रहा हो भैया बाबा को चाहिए ओनली सिर्फ भक्ति, और भक्ति किस प्रकार की हो और उस भक्ति में सोने का सुहागा हो जाए तो किस प्रकार किया जा सकता है, ये मैं आपको आज बताता हूं।
एडवांस
अगर आपके घर में जोत जला रखी है आपने और परहेज कर रहे हो, तो शाम के समय सभी परिवार आप इकट्ठे हो जाइए और इकट्ठे होने के बाद बाबा की भरपूर भक्ति कीजिए। इतनी भक्ति कीजिए क्योंकि उन्हें कुछ नहीं चाहिए। और वीडियो को एंड तक देखना, स्किप मत करना। इसमें मैं एक, एक बात और बताऊंगा जिससे वो बहुत ही ज्यादा प्रसन्न होते हैं और उस भक्ति से वो प्रसन्न होंगे। उन्हें चाहिए राम नाम, दो अक्षरों का नाम भव से पार तारता है। आपको तो तारेगा तारेगा, बाबा की गूढ़ भक्ति भी आपको प्राप्त करवाएगा। पहले तो आप राम नाम का जितना सिमरन घर में करोगे उतना ही आनंद आएगा, क्योंकि राम नाम अति मीठा है, हो राम नाम अति मीठा है, कोई गा के देख लो, श्री राम hanuman आ जाते हैं, तुम बुला के देख लो।
कोई बुला के
क्योंकि जब राम नाम की गूढ़ भक्ति अंदर से उदय हो जाएगी, प्रभु की कृपा वहां पर जरूर आएगी। ये बात आज सुन लेना। अब आपने क्या करना है, जो कोई रोगी है अगर उसने 11 दिन की अखंड जोत जला रखी है तो उसे ये ऊपर आई बटन आएगा। इस आई बटन पर मैंने एक वीडियो बना रखी है, hanuman जी पे sindoor चढ़ाना है। अगर कोई लेडीज है, रोगग्रस्त है, बीमार है, काफी समय से संकट तंग आ गया है, तो बाबा मैं इस संकट से घनी तंग आ गई हूँ, ये मेरा पीछा नहीं छोड़ता, ये मेरा पेंडा नहीं छोड़ता, बाबा आप ऐसा कुछ कीजिए। तो बाप भी बाबा के लिए कुछ ऐसा कीजिए जिनसे उन्हें प्रसन्न हो जाए, वो उन्हें धन धान्य नहीं चाहिए। मुझको यश चाहिए ना वैभव चाहिए, मुझे यश चाहिए ना वैभव चाहिए, राम के नाम का मुझको रस चाहिए।
राम के नाम।
क्या चाहिए भैया? राम के नाम का रस। और रस किस प्रकार प्राप्त होगा? ये hanuman जी पे आपने sindoor चढ़ाना है। ग्यारह दिन लगातार आप hanuman जी पे sindoor चढ़ाइए। अगर ग्यारह दिन नहीं चढ़ाते तो आप मंगल और शनि तकरीबन तकरीबन इक्कीस शनिवार पकड़ लीजिए आप कि मैं इक्कीस शनिवार, अगर शरीर में रोग है, बीमारी है, दोष है और किसी भी प्रकार की ऐसे लगता है कि सामने वाले ने ईंट फेंकी हुई है, बुरी नजर फेंकी हुई है, या कारोबार में दिक्कत आ रही है या प्रॉब्लम आ रही है, तो आपने शनिवार को sindoor चढ़ाना है चमेली के तेल के साथ। जो रोगी है, अगर पुरुष है तो वो रोगी चढ़ाए, अगर कोई स्त्री रोगी है तो अपने पति से या अपने लड़के से इक्कीस दिन के संकल्प का sindoor चढ़ाए। और इक्कीस दिन के अंदर अगर किसी भी प्रकार की लेडीज प्रॉब्लम हो जाती है तो वो मंदिर में ना जाए, लेकिन उसका अंश जो उसका पुत्र है वो मंदिर में जा सकता है। हमने इस वीडियो में बता रखा है कि लेडीज को hanuman जी की पूजा किस प्रकार से करनी है, हमने वीडियो बना रखी है ना।
हाँ, बना रखी है
तो इसी प्रकार से hanuman जी पे sindoor क्यों चढ़ता है वो भी हमने इस इसमें है, उस पे मेरी मेरी फोटो लगी हुई है sindoor पकड़े हुए की, तो इस पर मैंने बता रखा है।
चैनल पे।
तो आपने इस प्रकार से क्या काम करना है, sindoor चढ़ाने से सब काम होता है, जय हो। sindoor चढ़ाने से सब काम होता है, hanuman hanuman को खुश करना आसान होता है, hanuman को खुश करना आसान होता है। कर ले भरोसा इन पे, क्या कर ले भरोसा इन पे, hanuman प्यारे पे, समझ गए? जिनको नहीं होता ना भरोसा hanuman जी के ऊपर, उनके ऊपर तो दिक्कतों का पहाड़ रहते हैं। अगर hanuman जी के ऊपर आप भरोसा कर लेते हो, फिर कहते ना, और देवता चितना धरिए, हनुमत से ही सब सुख करिए, संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमत बलबीरा। समझ गए? हर प्रकार के संकट कष्टों से बाबा आपको दूर करते हैं। आपके अंदर गूढ़ भक्ति का रहस्य उत्पन्न होना चाहिए। गूढ़ भक्ति जो है वो बाहर आनी चाहिए, जैसे दूध में उबाल आता है, इस प्रकार की अगर भक्ति आ जाएगी तो बाबा उठा लेंगे आपको। भैया ये तो मेरा परफेक्ट चेला है, ये तो मेरा एक आभूषण है। समझ गए? उन्हें क्या चाहिए, उन्हें तो क्या दे सकते हो आप? राम नाम। और राम नाम की अगर गुड भक्ति का रहस्य आपको चाहिए तो आप मेरी वीडियो में एक मैंने वीडियो बना रखी है राम नाम के ऊपर भी, दो अक्षरों का नाम राम नाम की भक्ति के बारे में, वो भी आप देख सकते हो। तो अगर आप इस प्रकार की भक्ति hanuman जी की महाराज के श्री चरणों में देते हो और भक्ति अपनी आपकी मेहनत और बाबा आपको फल देंगे, आपकी, आपके अंदर की जो भक्ति निकलेगी और आप कहोगे प्रभु मैं कष्टों से बहुत मारी मारी फिर चुकी हूं और मेरे घर के अंदर अगर किसी को किसी भी प्रकार की दिक्कत रह रही है, अब किसी को धन धान्य की दिक्कत है, धन की दिक्कत है या किसी भी प्रकार की इस प्रकार की दिक्कत है कि उसको मान लो संतान नहीं हो रही या घर में बरकत उदय नहीं हो रही या किसी भी प्रकार के hanuman जी की कृपा का पात्र बनना चाहते हो तो आप मंगलवार को गाय के देसी घी से sindoor चढ़वाइए।
बरकत।
तकरीबन 21 मंगलवार पकड़ लीजिए। और अगर पेट से रिलेटेड समस्या है, पेट से रिलेटेड समस्या है, कोई जुल्म और गंदा संकट नीचे के पार्ट में रहता है, गलत स्वप्न आते हैं, आपके साथ गलत कार्य हो रहे हैं, तो मंगलवार को आपने 21 मंगलवार hanuman जी के और देसी घी के आपने गाय के देसी घी का sindoor में मिक्स करवाकर hanuman जी का किसी मंदिर में जाकर, जहां पर मंदिर हो, सिंदूरी मूर्ति पर, और sindoor की जो प्रक्रिया है नीचे से स्टार्ट करनी है, ऊपर से नहीं। अगर कोई लेडीज है तो लेडीज अपने बच्चे से इस प्रकार का कार्य कर सकती है और अपने पति से करवा सकती है।
पति।
तो इस प्रकार की मैंने ये वीडियो बनाई है। किसी व्यक्ति ने मेरे से पूछा था इसी प्रकार का क्वेश्चन कि गुरुजी अगर हम आते हैं तो उसके दौरान कुछ ऐसा भी हम कर सकते हैं जिससे हम और भी ज्यादा बाबा को प्रसन्न कर सके। भैया प्रभु को तो प्रसन्न करने के ये दो सिस्टम मैंने आपको बता दिए। sindoor चढ़ाने से क्या होता है वो मेरी वीडियो में आप देख लीजिए, sindoor चढ़ाना, क्योंकि मैं अगर उस वो भी इसी वीडियो में बोलूंगा तो ये बहुत लंबा हो जाएगा, तो इसीलिए उस वीडियो को आप देखिए sindoor चढ़ाने से क्या होता है और sindoor से बाबा क्यों प्रसन्न होते हैं। और उसी प्रकार से आपको जो मैं ये, ये, ये मैं बात आपको बता रहा हूं, और राम नाम से क्या होता है वो आप जानते हो। अगर पूर्णतः जा रहे हैं तो राम नाम का गुड ड्रेस से भी वीडियो बनी हुई है।
तो उस उस पर बनी हुई है ना, राम नाम का गुड रहस्य है। हाँ, राम नाम के, क्योंकि वीडियो हो गई है ज्यादा तो कुछ हमें भी इस प्रकार याद नहीं, लेकिन बनी हुई है जरूर, क्योंकि मुझे याद है राम नाम का गुड रहस्य है।
बनी हुई है। या बनी
उनको भी आप देखिए सुनिए तो आपको पता लग जाएगा कि किस प्रकार की भक्ति हमने hanuman जी महाराज को देनी है। और hanuman जी बाल स्वरूप में, बाबा बाल स्वरूप में आपके घर में जब 11 दिन के लिए आएंगे, 21 दिन के लिए आएंगे या 41 दिन के लिए आएंगे, ये आपने मेहंदीपुर के बाद ही का ही संकल्प पकड़ना है। मैं ये जो बात आपको बता रहा हूं, मेहंदीपुर के बाद जब आप धोख मार के आते हो तो इस प्रकार का संकल्प पकड़ लीजिए 21 दिन के लिए और प्रभु की गुणगान और भक्ति कीजिए।
आने
यकीन मानिए आपको 101% आपको आपका सहयोग होगा। जो संकट जिसके शरीर पे होगा वो hanuman जी की मूर्ति को स्पर्श करेगा क्या?
आराम मिलेगा।
वो स्पर्श नहीं करे, लेकिन वो कभी अपने पुत्र के रूप में लेडीज स्पर्श करवा सकती है ऐसे, जैसे कि पुत्र अपना उसका कर रहा है तो आप संकल्प जब लेते समय संकल्प चावल लेकर अक्षत जो लेकर आपने एक संकल्प लेना कि मैं पत्नी श्री ये गोत्र बोलकर उसका मैं निवासी ये इस पीड़ा से परेशान हूं, इस प्रकार से दिक्कत है, तो हे बाबा मैं ये संकल्प ले रही हूं ताकि मैं अपने बच्चे के माध्यम से इस प्रकार का कार्य करवाऊंगी और वो भक्ति का जो कृपा है आपने मेरे संकट जो शरीर पे है उसको दूर हटाने का कार्य कीजिए।
अपने बच्चे
देखो, निस्वार्थ करी हुई भक्ति प्रभु तक जाएगी, स्वार्थ से पूर्ण करी हुई भक्ति कभी प्रभु तक नहीं जाएगी। लेकिन कई व्यक्ति ऐसे भी सोचेंगे कि हम स्वार्थ से पूर्ण भक्ति तो करते हैं, स्वार्थ तो हर किसी को होता है। भैया मैं यही तो कहता हूं कि हम मेहंदीपुर जब जाते हैं तो हमें स्वार्थ छोड़ देना चाहिए। हमें ये नहीं रखना चाहिए, हमारा टारगेट ये नहीं होना चाहिए कि मैं वहां जाऊंगा, मत्था टेकूंगा, धोख मारूंगा और अपने संकट को कैद करवाऊंगा और मैं वापस आ जाऊंगा, 11 दिन के परहेज कर दूंगा और संकट दोबारा नहीं आएगा। भैया अगर आप ये इस प्रकार का टारगेट लेके जा रहे हो तो ये गलत है। इस पे भी हम एक वीडियो बनाएंगे कि हमें मेहंदीपुर जाने से पहले किस प्रकार के अपने मन को संकल्प के दौरान बांध लेना चाहिए और क्या संकल्प लेके जाना चाहिए और मेहंदीपुर से हम किस लिए जुड़ रहे हैं, क्या कार्य के लिए जुड़ रहे हैं। तो दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी आपके सहयोग के लिए, अगर आपको भी किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो और कमेंट बॉक्स में लिखने के बाद बाबा की जिस भी टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हो उस पर बन जाएगी और जैसी चाहते हो वैसी आपको मिल जाएगी। अगर बताने में कोई त्रुटि रह गई हो तो अपने इष्ट देव श्री बालाजी महाराज से क्षमा मांगता हूं। और एक बार फिर आज मंगल कामना आपके परिवार के लिए नहीं करी तो एक मंगल कामना आपके परिवार पे कि मैं बालाजी महाराज जो भी व्यक्ति इस वीडियो को देख रहा है या आपके चैनल से जो भी ज्ञान प्राप्त करता है, प्रभु आपकी भरपूर कृपा उस व्यक्ति को प्राप्त हो और जो नहीं देखता उसे भी प्राप्त हो, ऐसी कामना मैं अपने इष्ट देव श्री बालाजी महाराज से करता हूं। तो दोस्तों जय श्री राम। भक्तों एक भक्त ने कहा था तो हमने बदलने की कोशिश करी है, तो भैया भक्त धीरे धीरे बदल जाएंगे, कोई बात नहीं, आपके द्वारा दी हुई शिक्षा भी हमारे लिए बहुमूल्य है।
धीरे-धीरे बदलेंगे।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज।